दोस्तों, क्या आपको पता है कि megalodon का विश्वास है कि यह सत्रह मिलियन साल पहले पृथ्वी के समुद्रों में घूमता था, जो कुछ भी जो भी उसके मार्ग से गुजरता था उस पर भोजन करता था, समुद्री जहाजों से लेकर अन्य शार्क्स तक। इस प्राकृतिक विशालकाय का वजन पचहत्तर टन तक था, साठ फीट लंबा था और इसकी डाकू जब्ती एक टीरेक्स से तीन गुना मजबूत थी। एक वयस्क megalodon दिन में दो हज़ार पाँच सौ पाउंड खाद्य उपभोग कर सकता था, जो दैनिक तीन हज़ार तीन सौ केन्स टूना खाने के समान होता है। लेकिन इस विशालकाय प्राणी की बहुत से मामलों की तरह विलुप्ति का कारण क्या था? वैज्ञानिकों का मानना है कि megalodon को गर्म पानी और उपयुक्त मात्रा में खाद्य की आवश्यकता थी। जैसे ही पृथ्वी का जलवायु बदल गया और कई समुद्री स्तनधारियों ने ठंडे पानी में जाना शुरू कर दिया, megalodon परिवर्तनशील वातावरण के लिए अनुकूल नहीं हो सका, जिससे उसकी अंतिम हानि हुई।